बॉलीवुड अभिनेत्री kangana ranaut पिछले लंबे वक्त से अपनी आगामी फिल्म Dhaakad को लेकर खूब सुर्खियां बटोर रही हैं। अब उन्होंने आखिरकार अपनी इस फिल्म की रिलीज डेट का भी ऐलान कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, और अगर आपको भी kangana ranaut की फिल्म का बेसब्री से इंतजार है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। पिछले कुछ समय में कंगना सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव हो गई हैं। अब उन्होंने फिल्म की रिलीज डेट भी खुद ही ट्वीट करके बताई है। उन्होंने इसमें फिल्म का पोस्टर जारी करते हुए बताया कि Dhaakad इसी साल 1 अक्टूबर को रिलीज हो रही है। कंगना ने फिल्म की रिलीज का ऐलान करते हुए लिखा, वो निडर और तेजस्वी है, वो एजेंट अग्नि है। भारत की पहली महिला एक्शन थ्रिलर Dhaakad 1 अक्टूबर 2021 को सिनेमा घरों में रिलीज हो रही है। इसके साथ ही उन्होंने फिल्म का नया पोस्टर जारी किया है जिसमें कंगना हाथ में तलवार पकड़े हुए दिख रही हैं। इसमें उनके शरीर पर कई चोटें भी लगी हुई हैं और आसपास कई लाशें भी पड़ी हुई हैं। फिलहाल उनकी इस फिल्म की शूटिंग पूरी नहीं हुई है। इन दिनों वो मध्य प्रदेश के भोपाल में Dhaakad की शूटिंग कर रही हैं। इस फिल्म में कंगना को एक स्पाई की भूमिका में देखा जाएगा। फिल्म में कंगना के अलावा अर्जुन रामपाल भी मुख्य किरदारों में दिखेंगे। उन्हें इसमें विलन के किरदार में देखा जाएगा जो जिस्म फरोशी, हथियार और ड्रग्स की तस्करी का धंधा करते हैं। गौरतलब है कि फिल्म का निर्देशन Razneesh Razy Ghai द्वारा किया जा रहा है, जो विज्ञापन फिल्में बनाने के लिए मशहूर है, जबकि इसे Sohel Maklai और Asylum films द्वारा प्रोड्यूस किया जा रहा है। इस फिल्म का टीजर 2019 में ही रिलीज कर दिया गया था। ये फिल्म पहले 2020 में दिवाली के मौके पर रिलीज होने वाली थी, लेकिन कोरोना वायरस के कारण फिल्म का काम पूरा ही नहीं हो पाया। कंगना की आगामी फिल्मों की बात करें तो इन दिनों वो आगामी फिल्म तेजस को लेकर भी काफी चर्चा में है। इस फिल्म में उन्हें एयरफोर्स ऑफिसर के किरदार में देखा जाएगा। इसके अलावा वो काफी वक्त से अपनी फिल्म थलाइवी की रिलीज का भी इंतजार कर रही हैं। इस फिल्म में उन्हें तमिलनाडु के दिवंगत मुख्यमंत्री जयललिता की भूमिका में देखा जाएगा। तो दोस्तों, आपको kangana ranaut की कौन सी फिल्म सबसे ज्यादा पसंद है? हमें कमेंट सेक्शन में उस फिल्म का नाम लेकर जरूर बताएं। और दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्द से जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।